नमस्कार दोस्तों, हम लोग इस वीडियो में खंड शिक्षा अधिकारी यानी Beo से रिलेटेड सारे मोस्ट इम्पॉर्टेंट करंट अफेयर को पढ़ेंगे तथा यह करंट अफेयर आने वाले एग्जाम पीसीएस 2020 प्री तथा आरओ एआरओ 2016 के लिए भी महत्वपूर्ण है। खंड शिक्षा अधिकारी का एग्जाम अगस्त माह में होने वाला है, इसलिए हम लोग इसको ध्यान से लास्ट तक पढ़ेंगे। इस वीडियो में हम लोग अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय, आर्थिक, खेलकूद, पुरस्कार, आयोग समितियां, ऑपरेशन, चर्चित व्यक्ति, सम्मेलन, समारोह, सूचकांक और साइंस प्रौद्योगिकी से संबंधित सभी करंट अफेयर को पढ़ेंगे जो आगामी परीक्षा खंड शिक्षा अधिकारी में आने के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग अंतर्राष्ट्रीय से रिलेटेड क्वेश्चन को देखेंगे। पहला क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन महामारी के बाद यूरोप में चुनाव कराने वाला पहला देश कौन है? तो पहला देश सर्बिया है। नासा मुख्यालय का नाम किसके नाम पर रखा जाएगा? तो नासा मुख्यालय का नाम मेरी डब्ल्यू जैक्सन के नाम पर रखा जाएगा। स्विस बैंकों में जमा पैसों के मामले में भारत किस स्थान पर है? तो भारत सतहत्तरवें स्थान पर है तथा ब्रिटेन प्रथम और अमेरिका द्वितीय स्थान पर है। यूनिसेफ रिपोर्ट के अनुसार यमन में पाँच वर्ष से कम आयु के लगभग कितने मिलियन बच्चे कुपोषण का सामना कर रहे हैं? तो दो दशमलव चार मिलियन बच्चे कुपोषण का सामना यमन में कर रहे हैं। मलावी के नए राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? तो लचरस चकवेरा को चुना गया है। आयरलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो माइकल मार्टिन को नियुक्त किया गया है। आयरलैंड की राजधानी डबलिन है। फरवरी 2020 में मोहम्मद तौफीक अलावी को किस देश का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? तो इराक का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है। फरवरी 2020 में किस देश ने टिड्डियों के संकट से उबरने के लिए राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की है? तो पाकिस्तान ने घोषणा की है। कौन सा देश राष्ट्रमंडल का चौवनवां सदस्य बना है? तो मालदीव जो है बना है। फरवरी 2020 में कौन सा देश अपनी अगली जनगणना में पहली बार एलजीबीटी लोगों की गणना करेगा? तो नेपाल पहली बार गणना करेगा। फरवरी 2020 में दक्षिण अमेरिका के सबसे ऊंची चोटी माउंट एकांगुआ पर पहुंचने वाली सबसे कम उम्र की लड़की कौन बनी है? तो काम्या कार्तिकेयन बनी है। फरवरी 2020 में जर्मनी में बर्लिन अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फिल्म महोत्सव में इंडिया पवेलियन का उद्घाटन किसने किया है? तो डॉक्टर एस जयशंकर ने किया है। 22 जनवरी 2020 को यूएन एड्स उच्च स्तरीय गोलमेज कार्यक्रम कहां पर आयोजित किया गया? तो दावोस स्विट्जरलैंड में आयोजित किया गया। वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2020 में कौन देश शीर्ष स्थान पर है? तो स्विट्जरलैंड शीर्ष पर है तथा भारत इसमें बहत्तरवें स्थान पर स्थित है। जनवरी 2020 में जारी हेनरी पासपोर्ट इंडेक्स 2020 में शीर्ष स्थान पर कौन सा देश है? तो जापान शीर्ष पर है, भारत इसमें चौवनवा एट्टी फोरवें स्थान पर है। 9 से 10 फरवरी 2020 के मध्य तैंतीसवां अफ्रीकन यूनियन शिखर सम्मेलन कहाँ पर संपन्न हुआ? तो आदिस अबाबा इथियोपिया में आयोजित हुआ। जनवरी 2020 में किस वैश्विक संगठन ने वन ट्रिलियन ट्रीज इनिशिएटिव शुरू किया है? तो विश्व आर्थिक मंच डब्ल्यू ई एफ ने शुरू किया है। जनवरी 2020 को केंद्रीय पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय द्वारा जारी नीति रिपोर्ट की समीक्षा लॉन्च की गई है। यह समीक्षा रिपोर्ट किसके द्वारा तैयार की गई है? यह समीक्षा रिपोर्ट अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी द्वारा तैयार की गई है। जनवरी 2020 में भारत ने कहाँ पर हॉर्मुज शांति पहल में भाग लिया है? तो तेहरान ईरान में भाग लिया है। वर्ष 2022 में इक्यानवीं इंटरपोल महासभा का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो भारत में किया जाएगा। दिसंबर 2019 में जारी वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2020 के अनुसार वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2018 के मध्य मौसम संबंधित नुकसान की घटनाओं से संबंधित प्रभावित देश कौन-कौन हैं? तो जापान, फिलीपींस, जर्मनी एवं मेडागास्कर जो है सबसे ज़्यादा प्रभावित देश हैं। वैश्विक जोखिम सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत का पांचवां स्थान है, 2019 में चौदहवां स्थान था। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस सम्मेलन 2020 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो द हेग में अक्टूबर 2020 में किया जाएगा। नासा के प्रथम हेलीकॉप्टर का क्या नाम है जिसका नामकरण भारतीय मूल की एक छात्रा वेनिजा रूपानी ने किया है? इंजेन्यूटी नाम है। नेक्स्ट है, मई माह में नासा के उच्च दबाव वाले वेंटिलेटर जारी किया है, इसका क्या नाम है? तो इसका नाम विटल है। नेक्स्ट है, विदेशों में फंसे भारतीयों को स्वदेश लाने के लिए किस मिशन की शुरुआत की गई है? तो वंदे भारत मिशन की शुरुआत की गई है। मुस्तफ़ा अल कामेधी ने हाल ही में किस देश के अगले प्रधानमंत्री के तौर पर शपथ ली है? तो इराक के अगले प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है। किस राज्य में अफ्रीकी स्वाइन बुखार का प्रकोप बढ़ता जा रहा है? तो असम में बढ़ता जा रहा है। विश्व ने सभी लोगों ने चेचक से किस वर्ष आधिकारिक रूप से मुक्ति पा ली थी? तो मई 1980 में आधिकारिक रूप से मुक्ति चेचक से पा ली थी। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने राष्ट्रीय सद्भावना दूत के रूप में किस अभिनेत्री का कार्यकाल दो साल और बढ़ा दिया है? तो दिया मिर्जा का कार्यकाल दो साल और बढ़ा दिया है। विदेश में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए भारतीय नौसेना ने किस अभियान की शुरुआत की है? तो समुद्र सेतु अभियान की शुरुआत की है। रूस ने किस नेता को द्वितीय विश्व युद्ध स्मारक पदक से सम्मानित किया है? तो किम जोंग उन को सम्मानित किया है। केंद्र सरकार ने संयुक्त राष्ट्र में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया है? तो टी एस त्रिमूर्ति को नियुक्त किया है। विश्व स्वास्थ्य विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ के प्रमुख के पद से किसने अपने कार्यकाल से पहले इस्तीफा दे दिया है? तो रॉबर्ट एजोवेदो ने इस्तीफा दे दिया है। यूरोप में कोरोना वायरस से मुक्त होने वाला पहला देश कौन बन गया है? तो स्लोवेनिया जो है पहला राष्ट्र या पहला देश बन गया है। ब्रिक्स विदेश मंत्रियों की आभासी बैठक की अध्यक्षता किसने की है? तो रूस ने की है। विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट के अनुसार विश्व के सबसे खुशहाल देशों की सूची में कौन सा प्रथम स्थान पर है? तो विश्व के प्रथम स्थान पर इसमें भारत का एक सौ चौवालीसवां स्थान है तथा यह रिपोर्ट एक सौ तिरपनवें देशों में जारी किया था तथा प्रथम स्थान पर फिनलैंड है। विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट में किस देश को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो फिनलैंड को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है। 9 मार्च 2020 को महिलाओं की स्थिति पर संयुक्त राष्ट्र आयोग के चौहत्तरवें सत्र का चौसठवें सत्र का आयोजन कहाँ संपन्न हुआ? तो न्यूयॉर्क यूएसए में संपन्न हुआ। सितंबर 2020 में पांचवां बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन कहाँ पर प्रस्तावित है? तो श्रीलंका कोलंबो में प्रस्तावित है। विश्व का शीर्ष शस्त्र निर्यातक देश कौन सा है? तो यूएसए जो है शीर्ष निर्यातक देश है। वर्ष 2015 से 19 की अवधि में विश्व का शीर्ष शस्त्र आयातक देश कौन सा है? तो सऊदी अरब जो है सबसे बड़ा आयातक देश है। विश्व के शीर्ष आयातक देशों में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत का दूसरा स्थान है। फरवरी 26 फरवरी 2020 को जारी हुए हुरुन ग्लोबल रिच लिस्ट 2020 में मुकेश अंबानी को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो मुकेश अंबानी को नौवां स्थान, जबकि पहले पे जेफ बेजोस हैं। जनवरी 2020 में जी सतहत्तरवें की अध्यक्षता किस देश को हस्तांतरित की गई है? तो गुयाना को हस्तांतरित की गई है। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2020 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? भारत को चालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। 19 मई 2020 को भारत समेत कितने देशों को चाय देशों का चयन डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड के लिए हुआ है? तो 10 देशों का चयन हुआ है। 18 से 19 मई 2020 के मध्य तिहत्तरवें विश्व स्वास्थ्य सभा वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से कहाँ पर संपन्न हुआ? तो जिनेवा में संपन्न हुआ। तेरह मई को तेरह मई 2020 को विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारत को चौहत्तरवां स्थान प्राप्त हुआ है। 28 अप्रैल 2020 को प्रथम वर्चुअल पीटर्सबर्ग जलवायु संवाद 2020 आयोजित किया गया। इस संवाद की सह अध्यक्षता किसने की थी? तो इसकी अध्यक्षता जर्मनी और ब्रिटेन दोनों ने मिलकर की थी। अप्रैल 2020 में फ्रांस स्थित रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स द्वारा वार्षिक विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? तो भारत एक सौ स्थान पर है। 27 अप्रैल 2020 को सिप्री द्वारा जारी विश्व सैन्य खर्च प्रवृत्तियां रिपोर्ट 2019 में सैन्य खर्च के मामले में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत का तीसरा स्थान है। इस रिपोर्ट के अनुसार प्रथम स्थान पर अमेरिका है। अप्रैल 2020 में किस देश ने सफलतापूर्वक सैन्य उपग्रह नूर लॉन्च किया है? तो ईरान ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट है, किस देश में प्रस्तावित यूनेस्को को विश्व धरोहर समिति का चौवालीसवां सत्र स्थगित हुआ है? तो फजियान प्रांत चीन में प्रस्तावित था, जिसको स्थगित कर दिया गया है। एक अप्रैल 2020 को संयुक्त राष्ट्र ने नवंबर 2020 में कहाँ प्रस्तावित क्रॉप छब्बीसवें आयोजन को स्थगित करने का निर्णय लिया है? तो ग्लासगो स्कॉटलैंड में ये आयोजित होने वाला था। जी ट्वेंटी देशों ने वैश्विक अर्थव्यवस्था में कितने ट्रिलियन डॉलर से ज़्यादा देने की प्रतिबद्धता जताई है? तो पाँच ट्रिलियन से ज़्यादा देने की प्रतिबद्धता जताई है। विश्व में पहली बार किस निजी कंपनी ने अंतरिक्ष यान से दो अंतरिक्ष यात्रियों को इंटरनेशनल स्पेस सेंटर पर भेजा है? तो स्पेस एक्स ने भेजा है। यूके यूनाइटेड किंगडम ने 5G technology के लिए इंडिया सहित लोकतांत्रिक देशों का कौन सा क्लब बनाने का प्रस्ताव रखा है? तो D ten democratic ten country जो है क्लब बनाने का प्रस्ताव रखा है। जी सेवन शिखर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो अमेरिका में आयोजित किया जाएगा। विश्व स्वास्थ्य संगठन से संबंध समाप्त करने वाला हाल ही में कौन सा देश हुआ है या कौन सा देश बन गया है? तो अमेरिका जो है विश्व स्वास्थ्य संगठन से संबंध खत्म करने वाला हाल ही में देश बन गया है। फिनलैंड में भारत के राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो रवीश कुमार को नियुक्त किया गया है। वाफ्टा के नए सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो वाफ्टा के नए सदस्य के रूप में कृष्णेंदु मजुमदार को नियुक्त किया गया है। केंद्र सरकार ने विदेशी नागरिकों के कौशल मानचित्रण के लिए कौन सी योजना की शुरुआत की है? तो स्वदेश योजना की शुरुआत की है। ब्रिटेन में भारत का नया उच्चायुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो गायत्री आई कुमार को नियुक्त किया गया है। डब्ल्यूटीओ में भारत के नए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ब्रजेंद्र नवनीत को नियुक्त किया गया है। हाल ही में किस देश ने ग्लोबल वर्चुअल वैक्सीन समिट 20 की मेजबानी की है? तो ब्रिटेन ने की है। ब्रिटेन के बोरिस जॉनसन ने की है। नेक्स्ट है, विश्व बैंक ने ईडी के वरिष्ठ सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? विश्व बैंक में ईडी के वरिष्ठ सलाहकार राजीव टोपनो को नियुक्त किया गया है। रूसी भाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो छह जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट है, वर्ल्ड यूनिवर्सिटी की ताज़ा रैंकिंग में भारत के कितने संस्थान को जगह मिली है? तो वर्ल्ड यूनिवर्सिटी ताज़ा रैंकिंग में भारत के आठ संस्थानों को 500 में स्थान मिली है। Medal of the order of Australia से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो शोभा शेखर को सम्मानित किया जाएगा। इस वर्ष का विश्व खाद्य पुरस्कार किसे प्रदान किया जाएगा? तो रतन लाल को प्रदान किया जाएगा। फीफा की जारी ताज़ा रैंकिंग में भारत किस स्थान पर है? भारत 108वें स्थान पर है। नेपाल ने भारत के किन तीन हिस्सों को अपने क्षेत्र में दर्शाया है? तो नेपाल ने काला पानी, लिपुलेख और लिपियाधुरा का अपने हिस्से में दर्शाया है। फिलीपींस में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो शंभू एस कुमारन को नियुक्त किया गया है। विश्व की पहली महिला कौन है जिन्होंने हाल ही में महासागर के सबसे गहरे बिंदु तक पहुंचने में सफलता हासिल की है? तो कैथरीन डी सुलिवन है। नेक्स्ट है, भारत कितने साल के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य बन गया है? तो भारत दो साल के लिए बन गया है। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो वाल्कन ओजकिर को चुना गया है। चीन ने बांग्लादेश से होने वाले आयात में कितने प्रतिशत सामानों पर टैरिफ में छूट दी है? तो सत्तावन प्रतिशत सामानों में टैरिफ छूट दी है। एडीबी के अनुसार दक्षिण एबी एडीबी के अनुसार एशिया की वर्ष 2020 में विकास दर कितनी रहेगी? तो जीरो दशमलव एक प्रतिशत रहेगी। जर्मन बुक ट्रेड्स का पुरस्कार किसे प्रदान किया जाएगा? तो अमर्त्य सेन को प्रदान किया जाएगा। किस देश ने शस्त्र व्यापार संधि में शामिल होने का फैसला लिया है? तो चीन ने फैसला लिया है। भारत ने किस देश के उच्चायुक्त में कर्मचारियों की संख्या 50 प्रतिशत कम करने का फैसला लिया है? तो पाकिस्तान में कम करने का फैसला लिया है। विश्व का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिक विमान कौन सा है जिसने हाल ही में अपनी उड़ान भरी है? तो सेसना कारवान ने उड़ान भरी है। नाइजर में भारत के नए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो पी के नायर को नियुक्त किया गया है। मई माह में फेसबुक ने कॉलिंग के लिए किस एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? तो कैचअप एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। जलवायु परिवर्तन के लिए विश्व बैंक के प्रैक्टिस मैनेजर के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो आभास झा को नियुक्त किया गया है। हाल ही में ओपन स्काई संधि से अलग होने वाला देश कौन है? तो अमेरिका जो है ओपन स्काई से अलग होने वाला देश बन गया है। हरित ऊर्जा उपकरणों के आयात शुल्क में कितने प्रतिशत की वृद्धि की गई है? तो 30 प्रतिशत की वृद्धि भारत ने कर दी है। हाल ही में हुए गुट निरपेक्ष आंदोलन में भारत की तरफ से किसने प्रतिनिधित्व किया है? तो डॉक्टर हर्षवर्धन ने प्रतिनिधित्व किया है। मई 2020 में किस देश ने चीन की कंपनियों को स्टॉक एक्सचेंजों से हटाने का विधेयक पारित किया है? तो अमेरिका की सीनेट ने पारित किया है। हाल ही में किस देश के वैज्ञानिकों ने सुपर अर्थ की खोज की है? तो न्यूजीलैंड के वैज्ञानिकों ने सुपर अर्थ की खोज की है। दुनिया का पहला खेल इवेंट जो कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन के बाद शुरू किया गया है तो फुटबॉल लीग बुंदेसलीगा द्वारा लॉन्च किया गया है या खेला गया है। मई 2020 में पांचवी बार इजराइल इजराइल के प्रधानमंत्री कौन नियुक्त हुए हैं? तो बेंजामिन नेतन्याहू नियुक्त हुए हैं। कोहला हाइड्रो पावर किन दो देशों की साझेदारी से बन रहा है? तो पाकिस्तान और चीन के साझेदारी से बन रहा है। रूस में पावर प्लांट से 20,000 टन डीजल के रिसाव के बाद किस नदी का रंग लाल हो गया है? तो अंबरनाया नदी का रंग लाल हो गया है। रोमानिया के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो राहुल श्रीवास्तव को नियुक्त किया गया है। देश के सड़क देश में सड़क दुर्घटना से लगभग कितने लाख लोगों की जान हर साल चली जाती है? तो एक दशमलव पाँच लाख लोगों की जान हर साल चली जाती है। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में भारत की रैंक कितनी है? तो भारत की रैंक एक सौ है। विश्व महासागर दिवस कब मनाया जाता है? विश्व महासागर दिवस 8 जून को मनाया जाता है। यूएनडीएपी ने goodwill ambassador for the poor के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो एम नेत्रा को नियुक्त किया है। रिचर्ड डॉकिंस अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय कौन है? तो पहले भारतीय जावेद अख्तर हैं। न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री का नाम बताइए जिन्होंने देश में कोरोना वायरस के खत्म होने का ऐलान किया है। तो जेसिंडा अर्डेन जो है न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री हैं। विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले अमेरिका के किस पहले जिम्नास्ट का हाल ही में निधन हो गया है? तो कोल्ट थॉमस का निधन हो गया है। हाल ही में एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाने वाला किस पुरस्कार को रद्द कर दिया गया है? तो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार को रद्द कर दिया गया है। नासा द्वारा नासा विशिष्ट सेवा पदक से किसे सम्मानित किया गया है? तो रंजीत कुमार को सम्मानित किया गया है। जून माह के पियरे कुरुंजीजा का निधन हो गया। ये कहाँ के राष्ट्रपति थे? ये वरुंडी के राष्ट्रपति थे। जून माह में लॉन्च किया गया गरीब कल्याण रोजगार अभियान की शुरुआत किस राज्य से किया गया है? तो बिहार खगड़िया राज्य से। इसे छह राज्यों में 116 जिलों में लॉन्च किया गया है। जून माह में जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार मनरेगा के तहत सबसे ज़्यादा रोजगार किस शहर में दिया गया या किस प्रदेश में दिया गया है? तो उत्तर प्रदेश में दिया गया है। जून माह में जारी किया गया पोल्टा सत्यभामा किस क्षेत्र के लिए लॉन्च किया गया है? तो कोयला एवं खनन क्षेत्र के लिए लॉन्च किया गया है। जून माह में भारत के किस राज्य में 50 लाख वर्ष पुराना हाथी का जीवाश्म मिला है? तो उत्तर प्रदेश के सहारनपुर में मिला है, शिवालिका के जंगल में। किस दवा कंपनी ने भारत में पहली बार कोविड नाइन्टीन वैक्सीन मौखिक रूप से निकाला है? तो, तो फेविपिरावीर ने ग्लेनमार्का कंपनी ने यह निकाला है। जून माह की जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत में औपचारिक रोजगार में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो अनु बेरोजगारी में तो 28.6 प्रतिशत की वृद्धि हुई। 1 जून 2020 को भारत सरकार द्वारा लॉन्च पीएम स्वनिधि योजना के लाभार्थी कौन है? स्ट्रीट वेंडर्स है। मीडिया इकाई को तर्कसंगत बनाने तथा स्वायत्त निकायों की समीक्षा पर गठित विशेषज्ञ समिति ने अपनी रिपोर्ट केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर को सौंपी है। इस समिति के अध्यक्ष कौन हैं? इस समिति के अध्यक्ष बिमल जुल्का हैं। भारत में डीकार्बनाइजिंग परिवहन परियोजना की शुरुआत कब किया जाएगा? तो 24 जून को आईटीएफ के सहयोग से अंतर्राष्ट्रीय परिवहन फंड के सहयोग से किया गया। किसका? भारत में डीकार्बनाइजिंग परिवहन परियोजना का। नेक्स्ट है, देश में पहले वर्चुअल स्वास्थ्य देखभाल और स्वच्छता एक्सपो 2020 का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो मनसुख मंडाविया के द्वारा किया गया। ये रसायन एवं उर्वरक मंत्री हैं। युक्ति 2.0 का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसका मुख्य उद्देश्य उच्च शिक्षा संस्थानों से।
कई बेहतरीन समाधानों की पहचान के लिए युक्ति पोर्टल लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सैन्य इंजीनियरिंग सेवा में कितने पदों को समाप्त करने के लिए प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? तो 9,304 पदों को समाप्त करने की मंजूरी दे दी है। मई महीने में लॉकडाउन के बीच पहली बार कोई ट्रेन किन दो स्थानों के बीच चलाई गई? तो लिंगमपल्ली से हटिया के बीच पहली बार चलाई गई। भारत की पहली स्वचालित कोविड नाइन्टीन परीक्षण मशीन कौन सी है? तो कोबस अड़सठ सौ है। लेसेंट रिपोर्ट के मुताबिक भारत में पाँच साल से कम आयु के कितने प्रतिशत बच्चों की मौत का कारण बाल और मातृ कुपोषण है? तो अड़सठ प्रतिशत बच्चों का मृत्यु का कारण यही है। सबसे अधिक शिशु मृत्यु दर वाला राज्य कौन है? मध्य प्रदेश है। सबसे कम शिशु मृत्यु दर वाला राज्य त्रिपुरा है। सबसे अधिक शिशु मृत्यु दर वाला राज्य मध्य प्रदेश और सबसे कम त्रिपुरा है। भारत में शिशु मृत्यु दर कितना है? तो बत्तीस है। मई माह में अग्निप्रस्थ मिसाइल पार्क की आधारशिला कहाँ रखी गई है? तो आईएनएस कलिंग में रखी गई है। मई माह में किस देश में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण को ग्यारह सौ साल पुराना शिवलिंग मिला है? तो वियतनाम में मिला है। चार धाम राजमार्ग विकास परियोजना के तहत चंबा सुरंग का उद्घाटन किसने किया है? तो नितिन गडकरी ने किया है। ब्रिथेविल नौरक्षक पीपीई किट किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो भारतीय नौसेना द्वारा विकसित किया है। दिल्ली में मई माह में भारतीय विवाद समाधान केंद्र का उद्घाटन किसने किया है? तो ए के सीकरी ने किया है। मई माह में भारत ने किस देश को इंडिया नामक नाम का वार गेम सेंटर सौंपा है? तो युगांडा पीपल्स डिफेंस फोर्सेस को सौंपा है। भारत के किस क्षेत्र को पारिस्थितिकी रूप से संवेदनशील क्षेत्र घोषित किया गया है? तो पश्चिमी घाट को संवेदनशील क्षेत्र घोषित किया गया है। हाल ही में जून के महीने में भारत सरकार ने डेयरी किसानों के लिए किस योजना को लॉन्च किया है? तो किसान क्रेडिट कार्ड योजना डेयरी किसानों के लिए भी लॉन्च किया गया है। बिमल जुल्का समिति किससे संबंधित है? तो यह फिल्म मीडिया इकाइयों के युक्तिकरण से संबंधित है। One year of Modi 2.0 e booklet का विमोचन किस मंत्रालय द्वारा किया गया है? तो सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा किया गया है। हाल ही में जून के महीने में फ्री इंटरनेट सेवा देने वाला देश का पहला राज्य कौन है? तो देश का पहला राज्य केरल है। आयुष मंत्रालय ने आयुष मंत्रालय के तहत भारतीय चिकित्सा और होम्योपैथिक के लिए किस आयोग की स्थापना की मंजूरी दी गई है? तो फार्माकोपियो आयोग की स्थापना की मंजूरी दी गई है। टुलिप इंटर्नशिप इंटर्नशिप कार्यक्रम क्या है? तो टुलिप इंजीनियरिंग स्नातकों के लिए एक इंटर्नशिप कार्यक्रम है, इस जिसके तहत इंजीनियरिंग स्नातकों के इस कार्यक्रम के तहत भारत के 1000 स्मार्ट शहरों और चौवालीस सौ से अधिक शहरी स्थानीय निकायों में काम करने का मौका मिलेगा।
Safe online learning in the time of COVID nineteen नामक पुस्तिका किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है। जून माह में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2012 से 19 के बीच भारत में कितने बाघों की मृत्यु हो गई है? तो भारत में 750 बाघों की मृत्यु हो गई है, जिसमें सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में हुआ है। जून माह में किस मंत्रालय द्वारा जया जेटली टास्क फोर्स का गठन किया गया है? तो केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा किया गया है। केंद्र सरकार ने चीन सीमा पर रोड पुल बनाने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर बजट कितना प्रतिशत बढ़ा दिया है? तो 10 प्रतिशत बढ़ा दिया है। भारत सरकार ने किस मंत्रालय द्वारा कोणार्क शहर और कोणार्क सूर्य मंदिर को पूरी तरह सोलराइज करने की घोषणा की है? तो नवीन और नवीकरणीय मंत्रालय द्वारा की है। रेलवे ने कितने हार्स पावर का पहला इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव डब्ल्यू ए जी बारह को सफलतापूर्वक चलाया है? तो बारह हज़ार हार्स पावर को लॉन्च किया है। मई माह में आई एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में कितने प्रजातियों को लुप्त प्राय की सूची सूचीबद्ध किया गया है? तो 20 प्रजातियों को गंभीर रूप से लुप्त प्राय और 35 को लुप्त प्राय की सूची में डाला गया है। भारत का पहला राज्य जो कोरोना से मुक्ति घोषित हो गया है तो केरल है। नेक्स्ट है, बेरोजगारी से लड़ने के लिए भारतीय सेना ने मई माह में कौन सा स्कीम लॉन्च किया है? तो टूर ऑफ ड्यूटी लॉन्च किया है। चक्रवात अम्फान किन दो राज्यों के तटों से टकराया था? तो उड़ीसा और पश्चिम बंगाल के तटों से टकराया था। इसका नाम थाईलैंड ने रखा था। भारत सरकार ने मई महीने में कितने हवाई अड्डों को पीपीपी आधार परिचालन मंजूरी दे दी है? तो 18 हवाई अड्डों को पीपीपी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत परिचालन और रखरखाव की अनुमति दे दी है। आदिवासी युवाओं को कुशल बनाने के लिए किस कार्यक्रम की शुरुआत की गई है? तो गोल कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। जून माह में भारत में सबसे बड़े टिड्डियों का दल का हमला हुआ, ये किस यह महाद्वीप से उड़कर भारत पहुंचे हैं? तो अफ्रीका महाद्वीप से उड़कर भारत पहुंचे हैं। भारत में अनलॉक वन कब से कब तक जारी रहा? तो 1 जून से 30 जून के बीच जारी रहा। भारत का पहला राष्ट्रीय एआई पोर्टल किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? तो केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है। देश का पहला राज्य जो कोविड नाइन्टीन के खिलाफ 1 लाख बिस्तर जून तक तैयार कर चुकने वाला राज्य कौन है? तो उत्तर प्रदेश राज्य है। माई लाइफ माई योगा प्रतियोगिता जून में किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लॉन्च किया गया है। तेईसवां राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ? तो मुंबई महाराष्ट्र में संपन्न हुआ।
पहला भारत अफ्रीका रक्षा मंत्री कॉन्क्लेव 2020 कहाँ आयोजित हुआ? तो लखनऊ उत्तर प्रदेश में आयोजित हुआ। किस राज्य के शहर में पहली अंतर शहर इलेक्ट्रिक बस सेवा लॉन्च किया गया है? तो मुंबई पुणे में लॉन्च किया गया है। पहला भारत बंगला पर्यटन उत्सव कहाँ संपन्न हुआ? तो अगरतला त्रिपुरा में संपन्न हुआ। देश का पहला राज्य जो 100% एलपीजी कवरेज वाला देश का पहला राज्य बन गया है तो हिमाचल प्रदेश बन गया है। कौन सा राज्य एकीकृत वाहन पंजीकरण लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? तो मध्य प्रदेश बन गया है। भारत के किस राज्य में यूनेस्को का प्रमाण पत्र प्राप्त किया है? भारत के किस शहर ने यूनेस्को का प्रमाण पत्र प्राप्त किया है? तो जयपुर शहर ने प्राप्त किया है। U N C R B के अनुसार देश में लापता होने वाली महिलाओं की संख्या सबसे अधिक किस राज्य में है? तो सबसे अधिक महाराष्ट्र में है। देश का पहला ग्लास फ्लोर ब्रिज कहाँ पर बनेगा? तो उत्तराखंड में बनेगा। India international sea food show कहाँ आयोजित किया गया है? तो कोच्चि में आयोजित किया गया है। Central Asia vigilance business council को कहाँ लॉन्च किया गया है? तो नई दिल्ली में लॉन्च किया गया है। किस राज्य ने गांव का मानचित्रण करने के लिए ड्रोन के उपयोग का निर्णय लिया है? तो मध्य प्रदेश सरकार ने किया है। किस शहर की पुलिस ने ऑपरेशन नकेल लॉन्च किया है? तो गाजियाबाद की पुलिस ने किया है। देश का पहला दिशा महिला पुलिस स्टेशन कहाँ पर खोला गया है? तो आंध्र प्रदेश में खोला गया है। किस मंत्रालय के द्वारा चैंपियंस पोर्टल की शुरुआत की गई है? प्रौद्योगिकी आधारित प्रबंधन सूचना प्रणाली द्वारा यह लॉन्च किया गया है। हाल ही में अटल पेंशन योजना के कितने साल पूरे हो गए हैं? तो पाँच साल हो गए हैं। भारत और मध्य एशिया के सर्वश्रेष्ठ क्षेत्रीय हवाई अड्डों का खिताब किस हवाई अड्डे को दिया गया है? तो कैंपेगौड़ा बंगलुरु हवाई अड्डे को दिया गया है। नेक्स्ट है, मिशन सागर का उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य कोविड नाइन्टीन के चलते आयुर्वेदिक दवाओं और टेबलेट की आपूर्ति मालदीव, मेडागास्कर, सेशल्स और कोमोरोस को कराना है। भारतीय नौसेना जहाज केसरी को इसके तहत तैनात किया गया है। किसके द्वारा जन्म दर, मृत्यु दर और शिशु मृत्यु दर का डाटा जारी किया गया है? तो भारत के रजिस्ट्रार जनरल के द्वारा जारी किया गया है। आरोग्य संजीवनी स्वास्थ्य बीमा पॉलिसी की शुरुआत किसके द्वारा की गई है? तो भारतीय स्टेट बैंक ने यह की है। हाल ही में की गई सर्वे के मुताबिक भारत के किस राष्ट्रीय उद्यान में बाघों की संख्या अट्ठासी से बढ़कर छियानवे हो गई है? तो सुंदर राष्ट्रीय उद्यान सुंदरवन में यह हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुरक्षा दादी दादा दादी और नाना नानी अभियान किसने किसने शुरू किया है? तो नीति आयोग ने शुरू किया है। मई 2020 में लोक लेखा समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो अधीर रंजन चौधरी को नियुक्त किया गया है। कोविड नाइन्टीन प्रतिबंधों के बाद भारत की यात्रा करने वाले पहले उच्च स्तरीय विदेशी गणमान्य व्यक्ति कौन है? तो जलायमान खलीलजाद हैं। किस राज्य की सरकार ने सभी श्रम कानूनों को तीन वर्ष के लिए स्थगित कर दिया है? तो उत्तर प्रदेश की सरकार ने कर दिया है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कैलाश मानसरोवर की यात्रा के लिए कौन से नए राजमार्ग की स्थापना की है? तो लिपुलेख से दर लिपुलेख दर्रे से कैलाश मानसरोवर के लिए यह नए राजमार्ग की स्थापना की है या उद्घाटन की है। इकतीस मार्च को किस मंत्रालय ने देश के विभिन्न भागों में फंसे विदेशी पर्यटकों की सहायता के लिए स्टैंडर्ड इन इंडिया पोर्टल का शुभारंभ किया है? तो पर्यटन मंत्रालय ने जारी किया है। 9 अप्रैल 2020 को कोविड 19 के प्रबंधन के लिए केंद्र सरकार ने किस मंत्रालय के दीक्षा प्लेटफॉर्म पर इंटीग्रेटेड गवर्नमेंट ऑनलाइन प्रशिक्षण आईजीओटी पोर्टल लॉन्च किया है? तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय के पोर्टल पर यह लॉन्च किया गया है। आरोग्य सेतु मोबाइल एप्लीकेशन किस मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है? तो इलेक्ट्रॉनिक्स व सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है। मार्च महीने में कोरोना से संबंधित पुस्तक किसके जारी किया है? तो National Book Trust of India ने जारी किया है। ऑपरेशन नमस्ते किस क्षेत्र से संबंधित है? तो भारतीय सेना ने, भारतीय थल सेना ने यह लॉन्च किया है। सत्रह अप्रैल को केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने किसान रथ मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। इस ऐप की टैगलाइन क्या है? इस ऐप की टैगलाइन किसान का अपना वाहन है। केंद्रीय संस्कृति मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने नई दिल्ली में अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की राष्ट्रीय सूची जारी की है। इसमें से कितने को यूनेस्को द्वारा मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के रूप में मान्यता प्रदान की गई है? तो तेरह को प्रदान की गई है। बाईस जनवरी 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत कोविड 19 आपात प्रक्रिया और स्वास्थ्य प्रणाली पैकेज के लिए कितने करोड़ रुपए जारी किए हैं? तो पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए जारी किए हैं। बाईस अप्रैल को उच्चतम न्यायालय ने किस राज्य में अनुसूचित जनजाति क्षेत्रों से एसटी को 100 परसेंट आरक्षण को असंवैधानिक घोषित किया गया है? तो आंध्र प्रदेश में किया गया है। केंद्र सरकार ने सरकारी कर्मचारियों के पेंशनरों की महंगाई भत्ते को कब तक के लिए रोक लगा दिया गया है? तो जुलाई 2021 तक रोक लगा दिया गया है। भारत और रूस ए के दो सौ तीन असाल्ट राइफल के लिए किस समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो भारतीय थल सेना ए के दो सौ तीन असाल्ट राइफल की खरीद के लिए रूस के साथ समझौते पर हस्ताक्षर करेगी। इस समझौते के तहत एक लाख राइफल भारत में बनेगी और बाकी शेष राइफल भारत में ही निर्मित होगी।
इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर ब्राजील के राष्ट्रपति जेयर बोल्सोनारो भारत के मुख्य अतिथि बनकर आए थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जेयर बोल्सोनारो को 2020 गणतंत्र दिवस की परेड में मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया था, जिसे ब्राजील के राष्ट्रपति ने इसे सहर्ष स्वीकार कर लिया था। गणतंत्र दिवस में इस बार स्टार्टअप इंडिया और नौसेना की भी झांकी दिखाई गई थी पहली बार। नेक्स्ट है, हाल ही में पूर्व रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर के नाम पर दिल्ली में रक्षा व विश्लेषण संस्थान का नाम रखा गया है। राष्ट्रीय वित्तीय प्रबंधन संस्थान का नाम बदलकर अरुण जेटली राष्ट्रीय वित्तीय प्रबंधन संस्थान रखा गया है। पूर्व विदेश मंत्री सुषमा स्वराज के नाम पर राष्ट्रीय वित्तीय प्रबंधन संस्थान का नाम बदलकर रखा गया है। देश का पहला सिंगल यूज प्लास्टिक मुक्त हवाई अड्डा दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बन गया है। कर्नाटक के किस स्टेशन पर दुनिया का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म बनाया जा रहा है? तो हुबली स्टेशन को बनाया जा रहा है। प्रवासियों के लिए भारत का सबसे महंगा शहर कौन है? तो मुंबई है, उसके बाद दिल्ली, उसके बाद चेन्नई है तथा विश्व का सबसे महंगा शहर हांगकांग है। जून में जारी रिपोर्ट के अनुसार खाद्य सुरक्षा सूचकांक में भारत किस स्थान पर है या भारत का कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है? तो भारत का गुजरात राज्य प्रथम स्थान पर है। हाल ही में जारी किए गए रिपोर्ट के अनुसार भारत में एशियाई शेरों की आबादी में कितने प्रतिशत की रिकॉर्ड वृद्धि दर्ज की गई है? तो भारत में 29 प्रतिशत वृद्धि दर्ज की गई है। भारत सरकार ने बांस पर लगने वाले सीमा शुल्क को 10 प्रतिशत से बढ़ाकर कितना प्रतिशत कर दिया है? तो 25 प्रतिशत कर दिया है। देश का पहला विनिर्माण क्षेत्र संगठन कौन है जो पूरी तरह से डिजिटल होने वाला पहला संगठन है? तो NHAI, national highway authority of India है। सहकार मित्र योजना क्या है? यह योजना आत्मनिर्भर भारत की एक पहल है। यह एक इंटर्नशिप कार्यक्रम है। यह कार्यक्रम देश के युवाओं से संबंधित है। देश की पहली सिख महिला कौन है जिसने यूएस मिलिट्री एकेडमी से ग्रेजुएट किया है? तो अनमोल नारंग है। देश की किस केंद्र शासित प्रदेश ने नई मीडिया नीति बनाई है? तो जम्मू और कश्मीर ने बनाई है। भारत के किस क्षेत्र में भारतीय 20 जवान शहीद हो गए? तो गलवान रिवर वैली में। हाल ही में किस थिंक टैंक ने भारत के परमाणु हथियार में वृद्धि दर्ज की बात कही है? तो सिप्री स्वीडिश थिंक टैंक ने की है। कैप्टन अर्जुन रोबोट किस सुरक्षा बल द्वारा लॉन्च किया गया है? तो रेलवे सुरक्षा बल द्वारा लॉन्च किया गया है। विश्व का सबसे बड़ा कोविड नाइन्टीन देखभाल केंद्र कहाँ बन रहा है? नई दिल्ली में बन रहा है, सरदार पटेल। देश की पहली मोबाइल प्रयोगशाला का उद्घाटन किसने किया है? तो डॉक्टर हर्षवर्धन ने देश की पहली मोबाइल प्रयोगशाला का उद्घाटन किया है। यूरो फाइव उत्सर्जन के अनुसार ईंधन का उपयोग भारत में किस तिथि से लागू किया जाएगा? तो एक अप्रैल 2020 से लागू किया जाएगा। भारत सरकार ने ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र प्रदान करने हेतु कितने समुद्री तटों का चयन किया है? तो तेरह समुद्री तटों का चयन किया है।
21 से 22 जनवरी के मध्य एनआईसी हैक कॉन्क्लेव 2020 कहाँ पर आयोजित किया गया? तो नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया। एम वेंकैया नायडू द्वारा तेलुगु अध्ययन हेतु स्थापित नए विशिष्टता केंद्र का उद्घाटन किस स्थान पर किया गया है? तो नेल्लोर आंध्र प्रदेश में किया गया है। तेईसवें युवा महोत्सव का आयोजन लखनऊ में किया गया। इसका मुख्य उद्देश्य या थीम क्या था? तो इसका थीम था फिट यूथ फिट इंडिया। केंद्रीय विद्युत ऊर्जा सूचकांक 2019 में शीर्ष प्रदर्शन करने वाले तीन राज्य कौन कौन से हैं? पहला है हरियाणा, दूसरा केरल और चौथा तीसरा है कर्नाटक। रायसीना डायलॉग 2020 कहाँ आयोजित किया गया? तो नई दिल्ली में आयोजित किया गया। कोलकाता ट्रस्ट पोर्ट की डेढ़ सौवीं वर्षगांठ के अवसर पर इसका नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर रखा गया है। 6 फरवरी 2020 को किसने नई दिल्ली के तुगलकाबाद में द दिल्ली साइकिल वॉक की आधारशिला रखी है? तो गृह मंत्री अमित शाह ने रखी है। किस राज्य में देश के पहले और सबसे बड़े वॉकथ्रू एवियरी का उद्घाटन किया गया है? तो महाराष्ट्र में वीर माता जीजामाई भोसले के नाम से किया गया है। समुद्री सुरक्षा सहयोग का चौथा पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन कहाँ पर संपन्न हुआ? तो चेन्नई तमिलनाडु में संपन्न हुआ। ऊर्जा तटस्थ रेलवे स्टेशन वाला देश का पहला जोन रेलवे कौन बन गया है? तो दक्षिण मध्य रेलवे जोन बन जो है ऊर्जा तटस्थ रेलवे स्टेशन बन गया है। किस राज्य ने प्यार का पौधा अभियान शुरू किया है? तो बिहार ने शुरू किया है। फरवरी माह में पंडित दीनदयाल उपाध्याय की सबसे बड़ी प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया गया है? तो वाराणसी में किया गया है। असम का पहला शून्य अपशिष्ट शहर बन गया है तो टिटवोर बन गया है। भारत का सबसे लंबा रेलवे पुल घाट कहाँ पर बनाया गया है? तो मणिपुर में बनाया गया है। नेक्स्ट है 28 फरवरी 2020 को पूर्वी आंचलिक परिषद की 24वीं बैठक कहाँ संपन्न हुआ? तो भुवनेश्वर में संपन्न हुआ है। किस राज्य ने फरवरी 2020 में भूजल अधिनियम 2020 को मंजूरी दी है? तो उत्तर प्रदेश ने मंजूरी दी है। फरवरी 2020 में किस राज्य ने राज्य भर में हुक्का बार पर अस्थायी प्रतिबंध लगाने का फैसला लिया है? तो छत्तीसगढ़ ने लिया है। देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश जिसने संशोधित नागरिकता अधिनियम के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया है तो पुदुचेरी है। दो से चार मार्च के बीच आयोजित ग्यारहवें बंगलुरु इंडिया नैनो सम्मेलन एवं प्रदर्शनी का आयोजन बंगलुरु में किया गया।
इसका मुख्य विषय क्या था? इसका मुख्य विषय उद्योग 4.0 के लिए नैनो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, नैनो प्रौद्योगिकी के लिए आयाम था। मार्च 2020 में संयुक्त राष्ट्र की कौन सी एजेंसी ने भारत के नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के मुद्दे पर उच्चतम न्यायालय में याचिका दायर की है? तो संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद ने की है। 6 मार्च को किस देश को हिंद महासागर आयोग में पांचवें पर्यवेक्षक के रूप में प्रवेश मिला है? तो भारत को प्रवेश मिला है। मार्च में किस संगठन ने कोविड नाइन्टीन पर स्टार्टअप के जरिए तकनीकी मैपिंग के लिए टास्क फोर्स का गठन किया है? तो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग ने किया है। भारत और पाकिस्तान ने परमाणु सूची के ठिकानों को आदान प्रदान किया है। तो इस सम, इस समझौते के तहत भारत और पाकिस्तान ने 31 दिसंबर 1988 को हस्तांतरण किए थे। यह 2 जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे से लागू हुआ। इस समझौते के तहत भारत और पाकिस्तान प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष गतिविधियों में शामिल नहीं होंगे, जिससे दूसरे देश के परमाणु ठिकानों को किसी भी प्रकार का नुकसान हो। जनरल बिपिन रावत ने संभाला देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का कार्यभार। पैंसठ वर्ष की आयु तक इस पद पर बने रहेंगे। वे 31 दिसंबर 2019 को थल सेना प्रमुख के पदभार से सेवानिवृत्त हुए थे। प्रधानमंत्री फाइव डीआरडीओ प्रयोगशाला देश को समर्पित करेंगे। यह प्रयोगशाला देश के युवा वैज्ञानिक के लिए बेहद उपयोगी सिद्ध होगा। डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी। नेक्स्ट है फेम इंडिया योजना के तहत देश में 2636 चार्जिंग स्टेशन स्थापित किए जाएंगे। इसमें से ज़्यादातर 317 चार्जिंग स्टेशन महाराष्ट्र में स्थापित किया जाएगा। इसका उद्देश्य देश में विद्युत वाहनों को बढ़ाना है। उजाला कार्यक्रम के पाँच वर्ष पूरे हो गए हैं। 5 जनवरी 2020 को उजाला कार्यक्रम तथा SLNP lead street lighting national programme को पाँच वर्ष पूरे हुए। इस योजना से ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में वार्षिक रूप से 4.8 मिलियन टन की कमी होगी। ई ब्लड सर्विस का मुख्य उद्देश्य क्या है, जिसे डॉक्टर हर्षवर्धन द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ज़रूरतमंद लोगों को नियमित रूप से ब्लड पहुंचाना ही इसका मुख्य उद्देश्य है। ओबीसी आयोग का कार्यकाल कितने समय के लिए बढ़ा दिया गया है? तो छः महीने के लिए बढ़ा दिया गया है। भारत का पहला योग विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो बंगलुरु में स्थित है। जून में जारी टीबी वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार देश के किस राज्य का प्रदर्शन सबसे अच्छा रहा? तो गुजरात का रहा। देश का पहला प्लाज्मा बैंक किस राज्य में खोला जाएगा? यह खोला गया तो दिल्ली में, दूसरा तमिलनाडु में खोला गया है। क्वेश्चन है, 30 मई 2020 को पहली बार निजी क्षेत्र की किस अंतरिक्ष कंपनी का अंतरिक्ष यान द क्रू ड्रैगन दो अंतरिक्ष यात्रियों को लेकर अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन के लिए फ्लोरिडा स्थित कैनेडी अंतरिक्ष स्टेशन से रवाना हुआ है?
तो स्पेस यक्स जो है पहली बार निजी क्षेत्र की वो अंतरिक्ष कंपनी है जो जो है अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन के लिए रवाना हुआ है। इसके जो सीईओ हैं एलन मस्क हैं। किसके? स्पेस एक्स के। इस मिशन को क्रू डेमो टू नाम दिया गया है। इसमें दो अंतरिक्ष यात्री रॉबर्ट विनकेन और डगलस हर्ले जो है 19 घंटे में अंतरिक्ष स्टेशन पहुंच गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 27 मई को कहाँ भारतीय वायुसेना ने Tejas M K one F O C विमान को 18 स्क्वाड्रन में शामिल किया है? तो भारतीय वायुसेना ने इसको स्टेशन सुलूर पर शामिल किया है। नेक्स्ट है, मई 2020 में कहाँ स्थित पोहोनु ज्वालामुखी को विश्व का सबसे गर्म और बड़ा ज्वालामुखी घोषित किया गया है? तो हवाई स्थित पोहोनु ज्वालामुखी को विश्व का सबसे गर्म और बड़ा ज्वालामुखी स्थित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्रैल 2020 में कोविड नाइन्टीन के उपचार हेतु कहाँ पर वाइटल नामक एक नया हार्ड प्रेशर वेंटिलेटर किसके द्वारा बनाया गया है? तो बता दें ये अमेरिका स्थित नासा इंजीनियरों द्वारा इसे बनाया गया है, वाइटल हाई प्रेशर वेंटिलेटर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 21 अप्रैल 2020 को प्रौद्योगिकी विकास बोर्ड टीडीबी ने कोविड नाइन्टीन नैदानिक किट के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए किस स्वदेशी कंपनी को वित्तीय सहायता की मंजूरी दी है? तो Messrs Mylab Discovery Solutions Pune को विज्ञान और प्रौद्योगिकी विकास बोर्ड ने मंजूरी दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जुलाई 2020 में मंगलयान ने मंगल ग्रह के किस सबसे बड़े उपग्रह का चित्र भेजा है? तो फोबोस जो है मंगल का एक उपग्रह है, फोबोस का चित्र जो है मंगलयान जो भारत के द्वारा भेजा गया है, फोबोस का चित्र भेजा है। नेक्स्ट है, स्वदेशी रूप से विकसित कोवैक्सीन दवा को किस कंपनी ने बनाया है? तो भारत बायोटेक ने बनाया है। भारत बायोटेक और आईसीएमआर के बीच करार हुआ था जिसके तहत कोवैक्सीन भारत का स्वदेशी पहली वैक्सीन बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की एजेंसी ने घोषणा की है कि वह 2023 में पहली बार पर्यटकों को स्पेस वॉक के लिए ले जाएगा? तो रूस की अंतरिक्ष एजेंसी जो है उसने इसकी घोषणा की है। नेक्स्ट है, नेविक जीपीएस के लिए स्वदेशी रिसीवर चिप ध्रुव किसने विकसित की है? तो आईआईटी बॉम्बे ने ध्रुव स्वदेशी रिसीवर चिप विकसित की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिप्ला कंपनी ने कोविड नाइन्टीन मरीजों के उपचार के लिए कौन सी दवा बनाई है? तो सिप्रेमी दवा बनाई है, इसे भारत सरकार ने मान्यता प्रदान कर दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली कोविड नाइन्टीन परीक्षण आई लैब की किसने हरी झंडी दिखाई है? तो डॉक्टर हर्षवर्धन ने इसको मान्यता प्रदान की है या हरी झंडी दिखाई है। ये आई लैब चलता फिरता एक लैब है, एक वैन है, जिसमें जो है इसको कहीं भी सुदूर स्थित गांव में भी ले जाया जा सकता है। इससे जो है अधिक से अधिक कोविड नाइन्टीन परीक्षण किया जा सकेगा। नेक्स्ट है, जर्मी क्लीन पुलिस और सुरक्षा कर्मियों की वर्दी को क्लीन करने के लिए किसने बनाई है? जर्मी क्लीन को। तो ये जर्मी क्लीन डीआरडीओ द्वारा बनाया गया है, जो पुलिस और सुरक्षा कर्मियों की वर्दी को क्लीन करेगा। नेक्स्ट है, पीपीई किट को कीटाणु रहित करने के लिए किसने अल्ट्रा स्वच्छ बूथ विकसित किया है? तो डीआरडीओ ने पीपीई किट, पीपीई किट में हस जो क्या क्या आते हैं, दस्ताने आते हैं, जूते आते हैं और मास्क आते हैं, ये सब पीपीई किट के तहत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिशन गगनयान क्या है? तो गगनयान इसरो का एक क्रू स्पेस प्रोग्राम है। इस कार्यक्रम के तहत तीन वायुसेना के पायलटों को अंतरिक्ष में ले जाया जाएगा। इसे दिसंबर 2021 में लॉन्च किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के वैज्ञानिकों ने सुपर अर्थ ग्रह की खोज की है? तो न्यूजीलैंड के वैज्ञानिकों ने सुपर अर्थ ग्रह की खोज की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली स्वचालित कोविड नाइन्टीन परीक्षण मशीन कौन है? तो कोबस अड़सठ सौ भारत की पहली स्वचालित मशीन है। नेक्स्ट है, भारत की पहली स्वदेशी एलिसा टेस्ट किट कौन है? तो भारत की जो पहली एलिसा टेस्ट किट है वो कोविड कवच जो है भारत की पहली स्वदेशी किट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्रुव यूवी आधारित सैनिटाइजर है, इसे किसने विकसित किया है? तो ध्रुव जो है अल्ट्रावायलेट एक सैनिटाइजर है, इसे डीआरडीओ द्वारा विकसित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन का पहला मंगल अन्वेषण मिशन का क्या नाम है? तो चीन का पहला मंगल अन्वेषण का नाम तियानवेन प्रथम है या तियानवेन फर्स्ट है। नेक्स्ट है, देश का पहला राज्य कौन है जो आईसीएमआर से कोविड नाइन्टीन के लिए पुल परीक्षण की अनुमति प्राप्त कर ली है? तो उत्तर प्रदेश जो है पुल परीक्षण के लिए अनुमति प्राप्त कर ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्रैल 2020 में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान ने देश का पहला दूरस्थ हेल्थ मॉनिटरिंग सिस्टम कहाँ पर स्थापित किया है? तो ऋषिकेश में स्थापित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 11 अप्रैल 2020 को किस संस्थान ने कोविड नाइन्टीन के लिए नवीन ब्लड प्लाज्मा थेरेपी की खोज की है? तो Shri Chitra Tirunal institute for medical sciences and technology ने नवीन ब्लड प्लाज्मा थेरेपी की खोज की है। नेक्स्ट है, अप्रैल 2020 में किस प्रौद्योगिकी संस्थान ने नव प्रवर्तन केंद्र ने फुल बॉडी सैनिटाइजेशन डिवाइस विकसित की है? तो आईआईटी बीएचयू ने इस डिवाइस को विकसित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहाँ स्थित रक्षा अनुसंधान एवं विकास प्रयोगशाला ने कोविड नाइन्टीन परीक्षण हेतु नमूना संग्रह के लिए कौन सा बैंक कोवस नामक कियास्क विकसित किया है? तो अहमदाबाद ने कियास्क नामक एक बैंक विकसित किया है, जिसके तहत कोविड नाइन्टीन जो कोरोना परीक्षण है उसके किट को संग्रहित किया जाएगा। नेक्स्ट है, नासा का सनराइज मिशन क्या है? तो नासा अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने 30 मार्च 2020 को sun radio interferometer space experiment mission की घोषणा की है। इस मिशन के द्वारा सूर्य के विशालकाय और सौर कण तूफान का अध्ययन किया जाएगा। इसी को नासा का सनराइज मिशन कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 25 मई 2020 को विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार पुणे स्थित आधार कर रिसर्च इंस्टीट्यूट के वैज्ञानिकों ने किस फसल की बायो फोर्टिफाइड किस्म मैक्स चालीस अट्ठाईस विकसित की है? तो गेहूं की ये किस्म विकसित किया गया है। नेक्स्ट है, चार मार्च को किस प्रौद्योगिकी संस्थान द्वारा कृत्रिम बुद्धिमत्ता आधारित ड्रोन को विकसित किया गया है जो अवांछित ड्रोन का मुकाबला करने के लिए सक्षम है? तो आईआईटी मद्रास ने इसको विकसित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुणे स्थित आधारकर अनुसंधान संस्थान द्वारा किस फल की उत्कृष्ट किस्म ए आर आई पाँच सौ सोलह विकसित की है? तो अंगूर की विकसित की है। नेक्स्ट है, 27 फरवरी 2020 को छठा तटरक्षक अपतटीय गश्ती पोत O P V six Chennai में लॉन्च हुआ। यह किसके द्वारा निर्मित किया गया है? तो यह Messrs L L T ship building limited द्वारा बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्च 2020 में किस प्रौद्योगिकी संस्थान ने कोरोना संक्रमित लोगों पर नज़र रखने हेतु कोरोना टाइप ऐप विकसित किया है? तो आईआईटी बॉम्बे ने इसे विकसित किया है। नेक्स्ट है, मई 2020 में कहाँ स्थित राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान ने कोरोना संक्रमण की जांच हेतु पहली स्वदेशी एंटीबॉडी डिटेक्शन किट विकसित किया है? तो पुणे महाराष्ट्र ने इसे विकसित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मई 2020 को सी एस I R ने किसानों की आपूर्ति और श्रृंखला को श्रृंखला और माल प्रबंधन प्रणाली से जोड़ने के लिए किसान सभा ऐप शुरू किया है। इसे कहाँ स्थित केंद्रीय सड़क अनुसंधान सड़क ने विकसित किया है? तो इसे नई दिल्ली में विकसित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्च 2020 में भारतीय सेना में शामिल होने वाला उन्नत सारंग तोप को किस फैक्ट्री द्वारा तैयार किया गया है? तो इसे गन कैरिज फैक्ट्री जबलपुर के द्वारा तैयार किया गया है। नेक्स्ट है, के नाइन ब्रज टी गन के निर्माण हेतु भारत की निजी कंपनी लार्सन एंड टुब्रो द्वारा किस देश की कंपनी द्वारा अनुबंध किया गया है? तो दक्षिण कोरिया द्वारा इसे अनुबंध किया गया है या समझौता किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हंता वायरस क्या है? तो चीन के यूनान प्रांत के एक व्यक्ति हंता वायरस से संक्रमित हुआ। 23 मार्च 2020 को वायरस के लिए सकारात्मक परीक्षण के बाद उस व्यक्ति की मृत्यु हो गई। हंता वायरस के लक्षण कोरोना वायरस के ही समान हैं। नेक्स्ट है, भारत की पहली हाइपरलूप पॉन्ड प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो आईआईटी मद्रास में किया जाएगा। नेक्स्ट है, नैनो विज्ञान और नैनो प्रौद्योगिकी पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो कलकत्ता में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी I S ए टी फर्स्ट उपग्रह को कब लॉन्च किया गया? तो इसे 5 मार्च को इसरो द्वारा लॉन्च किया गया। यह इसरो का 2020 में पहला उपग्रह है जिसे लॉन्च किया गया। इसरो भारतीय उपमहाद्वीप की निगरानी के लिए G I sat first earth imaging satellite launch किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जावा स्क्रिप्ट स्निफर क्या है? तो हाल ही में सिंगापुर बेस्ड एक साइबर सुरक्षा फर्म ने खुलासा किया है कि डार्क वेब पर बेचे जा रहे अट्ठानवे प्रतिशत क्रेडिट कार्ड डाटा भारतीय ग्राहकों का है। इस कार्य के लिए जावा स्क्रिप्ट स्निफर नामक मेलवेयर का उपयोग किया जा रहा है। तो ये एक प्रकार से मेलवेयर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 17 से 19 फरवरी के बीच बायो एशिया 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन हैदराबाद में किया गया। नेक्स्ट है, 19 जनवरी 2020 को भारत ने के फोर बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। यह सफल परीक्षण कहाँ से किया गया? तो इसको विशाखापट्टनम तट से आंध्र प्रदेश से किया गया। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य में छोटे मेढकों की तीन नई प्रजातियों का पता चला है? तो अरुणाचल प्रदेश में इसका पता चला है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य में नई मछली प्रजाति का पता चला है? तो अरुणाचल प्रदेश में भी नई मछली प्रजाति का पता चला है। नेक्स्ट है कि 19 फरवरी 2020 को 600 किलोमीटर रेंज वाली राड सिकंड मिसाइल का परीक्षण किस देश ने किया है? तो पाकिस्तान ने इसका परीक्षण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीसरी स्कॉर्पियन पनडुब्बी आईएनएस करंज भारतीय नौसेना में कब तक शामिल हो सकती है? तो दिसंबर 2020 के अंत तक इसे शामिल होने की संभावना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 3 फरवरी को भारत सरकार ने विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग ने साथी पहल की शुरुआत की है। साथी का पूरा नाम क्या है? तो साथी का फुल फॉर्म है परिष्कृत विश्लेषणात्मक और तकनीकी सहायता संस्थान, इसका फुल फॉर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2020 में नासा द्वारा किस अंतरिक्ष वेधशाला को बंद कर दिया गया है? तो स्विफ्टजर को बंद कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 29 जनवरी को इसरो ने भुवन पंचायत 3.0 लॉन्च किया है, यह क्या है? भुवन इसरो द्वारा संचालित एक उपग्रह एवं एप्लीकेशन है। इसके द्वारा यूजर पृथ्वी को टू डी और थ्री डी के रूप में देख सकता है। नेक्स्ट है, डीआरडीओ द्वारा गणतंत्र दिवस परेड में पहली बार किस हथियार प्रणाली को प्रदर्शित किया है? तो A S A T anti satellite weapon system को पहली बार प्रदर्शित किया गया है। नेक्स्ट है, ट्वेंटी भारत के जी सेट थर्टी उपग्रह को कहाँ से सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया है? तो फ्रेंच गुयाना से इसे सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र की स्थापना कहाँ पर की जाएगी? तो कर्नाटक चेल्लाकेरे में भारत में नए मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र का स्थापना किया जाएगा। नेक्स्ट है, तीन जनवरी 2020 को 107वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन बंगलुरु में किया गया। इसका थीम था विज्ञान और तकनीकी ग्रामीण विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला वर्ग में सबसे अधिक दिनों तक अंतरिक्ष स्टेशन पर रहने वाली महिला अंतर अंतर अंतरिक्ष यात्री कौन है? तो क्रिस्टीना कोच जो है पहली अंतरिक्ष यात्री बन गई हैं जो सबसे अधिक दिन तक अंतरिक्ष स्टेशन पर रही हैं महिला वर्ग में। नेक्स्ट है, किस प्रौद्योगिकी संस्थान ने तेल आधारित ड्रग डिलीवरी द्वारा कवच जनित रोगों की उपचार पद्धति विकसित की है? तो आईआईटी हैदराबाद ने विकसित की है। नेक्स्ट है, 11 जनवरी 2020 को गृह मंत्री द्वारा गांधीनगर गुजरात में लॉन्च की गई पहल कौन सी है? तो विश्वास एवं साइबर अस्वस्थ पहल लॉन्च की गई है। नेक्स्ट है, भारत के ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान पीएसएलवी की पांचवी उड़ान कब संपन्न हुई? तो 11 दिसंबर 2019 को इसकी पांचवी उड़ान संपन्न हुई। ये था आज का हमारा संपूर्ण छमाही विज्ञान और प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी से संबंधित करंट अफेयर। इसका पीडीएफ जल्द ही आपको दे दिया जाएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।